हेलो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप एनएसपी में रिन्यूअल अप्लाई कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आपका स्टेटस, अगर आपका स्टेटस अभी पेंडिंग है सेंड टू पीएफएमएस या आपको पेमेंट आ चुकी है, आप अब नए सेशन में आपको सेशन जो है ईयर 2022-23 में रिन्यूअल अप्लाई करना है। आपकी स्कीम कोई भी होगी, pre matric, post matric, merit cum means apply करना होगा। Step by step आज इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आप रिन्यूअल अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारी इस चैनल पे पहली बार आए हो, चैनल को Subscribe एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मिले ऐसे ही स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो फ्रेंड्स चलो आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। सिंपली आपको एनएसपी की ऑफिशियल साइट पे आना है। यहाँ पे आके आप स्क्रॉल डाउन करोगे, आपको एप्लीकेशन कॉर्नर पे यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलते हैं, new registration, fresh registration and renewal का एक ऑप्शन आपको मिलता है। आप देख सकते हो, यहाँ पे जूम करके दिखा रहा हूँ, रिन्यूअल एप्लीकेशन, इसी पे आपको एक बार क्लिक करना है। जब क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको लॉगिन जो करना है, आपकी प्रीवियस एप्लीकेशन आईडी जो होगी, आपने अप्लाई जब करा था प्रीवियस ईयर में, तो वो एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड यहाँ पे आपको एंटर करना है। अगर आपको याद नहीं आपकी एप्लीकेशन आईडी है क्या, तब जो है सिंपली फॉरगेट एप्लीकेशन आईडी पे क्लिक करोगे, या आपका पासवर्ड आप भूल गए हो, फॉरगेट रिकवर पासवर्ड पे क्लिक करोगे। आप अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हो, आपका मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हो, वो भी कर सकते हो। तो आपके पास अगर एप्लीकेशन आईडी है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो आप फॉरगेट भी कर सकते हो। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड डाल के कैप्चा फिल करना है। उसके बाद आप एक बार लॉगिन पे क्लिक करोगे, कुछ ऐसे डिटेल्स शो करेंगे। अगर आपको शो कर रहा है you are not eligible या और कोई दिक्कत आ रही है, उसके रिगार्डिंग भी क्या करना है वो भी आपको बताएंगे। सिंपली आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है अप्लाई फॉर रिन्यूअल का, लेफ्ट साइड लेफ्ट के कॉर्नर में, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। तो जो भी डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, आपको सिंपली जो है करना क्या है, आपको अप्लाई फॉर रिन्यूअल पे एक बार क्लिक करना है। तो सिंपली आपको लेफ्ट साइड के कॉर्नर में अप्लाई फॉर रिन्यूअल का ऑप्शन मिलता है। ऐड आधार, अगर आपने आधार कार्ड उस टाइम पे अप्लाई किया है, ऐड किया है, तो आपको ये ऑप्शन जो है नहीं मिलेगा। Check your status, print your application and change password, withdraw application for fresh registration and log out, ये ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको विड्रा करना है आप कर सकते हो, बट it's better कि आप रिन्यूअल ही अप्लाई करें। अगर आपका स्टेटस प्रीवियस ईयर का स्टेटस अभी पेंडिंग है सेंड टू पीएफएमएस तक, यानी कि आपको अभी तक पेमेंट नहीं आई है, आपका status application send to PFMS से आपको पेमेंट भी वहां पे शो कर रही है, तो कोई दिक्कत नहीं, आप इस साल भी जो है रिन्यूअल अप्लाई कर लीजिए ताकि आ, ताकि आपको जो है प्रीवियस ईयर की पेमेंट भी आ जाए एंड इस साल की पेमेंट भी सबसे पहले मिल जाए। तो सिंपली ये ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। अब अगर आपके पास आधार कार्ड है, अपडेट आया हुआ है, तो आप कर लीजिए एक बार। तो सिंपली आपको रिन्यूअल करना है, अप्लाई फॉर रिन्यूअल का एक ऑप्शन है, इस पर आप एक बार क्लिक कर लीजिए।
फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको आपको ये डिटेल्स शो करेंगे। यहाँ पे आपके जो भी डिटेल्स होंगे, आपका नाम, आपका रिन्यूअल फॉर स्कीम देख सकते हो, ये Pragati scholarship scheme for girls diploma for technical education. तो आपकी जो भी स्कीम होगी वो यहाँ पे शो करेगी। Pre matric, post matric, merit cum means या और कोई एमसीएम या और कोई स्कीम होगी वो यहाँ पे शो करेगी। एंड आपका नाम, father's name, category, previous class course क्या था या आपका प्रेजेंट इंस्टीट्यूट क्या है, पेमेंट आईएफएससी कोड या बैंक अकाउंट नंबर, ये सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे शो करेंगे। ये डिटेल्स अभी आप चेंज नहीं कर सकते हो, सिंपली आपको स्क्रॉल डाउन करना है। आपको ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। एनुअल फैमिली इनकम, देखो एनुअल फैमिली इनकम यहाँ पे प्रीवियस का शो कर रहा है एंड इसको आप चेंज कर सकते हो। अगर आपकी इस साल की जो है एनुअल फैमिली इनकम जो होगी वो यहाँ पे आप अपडेट कर लीजिए। आपका जो ईमेल आईडी होगा वो भी अपडेट कर सकते हो। एंड आप इस साल जो है स्कॉलर, आप इस साल जो है हॉस्टलर हो, वो आप इस साल जो हॉस्टलर हो या डे स्कॉलर वो भी ऐड कर सकते हो। एंड प्रेजेंट क्लास ईयर, ये इस साल में, ये इस साल का आपको खुद ही अपडेट हो जाएगा। इसलिए ईयर में फर्स्ट ईयर में अप्लाई किया था, अब सेकंड यहाँ पे खुद से अपडेट हो गया है। सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे क्लास स्टार्ट डेट का एक ऑप्शन आपको शो कर रहा है। तो अगर आपकी क्लास स्टार्ट हो गए हैं ये डेट आप यहाँ पे डाल लीजिए। अभी तक आपके क्लास स्टार्ट नहीं हुए तो कोई दिक्कत नहीं, अभी इस फॉर्म को जो है बहुत टाइम है, तो आप कुछ दिनों का, तो आप कुछ टाइम वेट कर लीजिए, उसके बाद अप्लाई कर लीजिए। एंड प्रीवियस क्लास की परसेंटेज, यानी कि इस साल आप टेंथ में होंगे, ट्वेल्थ में होंगे, जिस भी क्लास में हो, उससे पहले का साल, यानी कि अगर इस साल आप टेंथ में हो तो नाइन्थ क्लास की आपको यहाँ पे परसेंटेज डालनी है। एंड ऐसे ही आप जिस भी क्लास में अभी प्रेजेंट हो उससे पहले का जो साल होगा उसकी परसेंटेज यहाँ पे डाल लीजिए। एंड इस साल में एंड आपका roll number, admission number and admission year, class roll number या सेक्शन आपका क्या होगा ये आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपका बोनाफाइड सर्टिफिकेट, इसको आपको क्या करना है, सिंपली आपको डाउनलोड पे एक बार क्लिक करना है। इसको प्रिंट आउट करके आपका जो भी इंस्टीट्यूट होगा वहाँ पे जाके नेम, आपका जो डिटेल्स होंगी वो फिल करके वहाँ पे स्टैंप करके ये बोनाफाइड आपको अपलोड करनी है। अपलोड वाले ऑप्शन में आप एक बार अपलोड वाले ऑप्शन में एक बार क्लिक करोगे तो बोनाफाइड अपलोड करने के बाद सिंपली आप पहले जो है ऑप्शन यहाँ पे सेव एज ड्राफ्ट करोगे, फिर से अपनी डिटेल्स जो है चेक करोगे, कहीं पे आपका जो है कोई ऑप्शन तो गलत नहीं हुआ है, आपके डिटेल्स तो गलत नहीं है, ये चेक करके आप सिंपली फाइनल सबमिट पे एक बार क्लिक कर लीजिए। ये था एक Renewal Process. आप रिन्यूअल इस साल कैसे अप्लाई करोगे। एंड अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है आप हमें जो है कमेंट कर सकते हो कि एलिजिबल नहीं हो या आपको कोई और दिक्कत आ रही है Renewal अप्लाई करने में, तो आप हमें कमेंट कर लीजिए ताकि हम उस पर नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर सके। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा, पसंद आया, वीडियो को Like, चैनल पे नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिएगा।